बाइलिंगुअल Study में आपका मोस्ट welcome है। जी हाँ दोस्तों, आज मैं फिर से उपस्थित हूँ सेकंड पाली में जो Social Science का एग्ज़ाम हुआ उसका आंसर की लेकर के। सेकंड पाली में मेरे पास डी सेट है। प्रथम पाली का अगर आपने आंसर नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जा कर के देख सकते हैं। ये सेकंड पाली का है जो बिहार बोर्ड द्वारा मैट्रिक का एग्ज़ाम लिया जा रहा है उसका क्वेश्चन। चलिए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और मिला लें कि आपका कितना सही हुआ, कमेंट करके ज़रूर बताएं। सहकारिता साख समिति कानून कब बना, कब पारित हुआ, यहाँ पूछ रहा है, बना नहीं पारित हुआ, तो 1904 में पारित हुआ। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही है। आपका कोई भी सेट हो आप क्वेश्चन से क्वेश्चन मिला सकते हैं। फर्स्ट पाली यानी प्रथम पाली के मुकाबला द्वितीय पाली का क्वेश्चन मेरे ख्याल से थोड़ा इजी था, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों ठीक है। भारत की वित्तीय राजधानी किस नगर को कहा जाता है? तो मुंबई को। प्रशासनिक राजधानी नई दिल्ली है, जबकि वित्तीय राजधानी मुंबई है। ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। भारत के सकल घरेलू उत्पाद में किस क्षेत्र का सर्वाधिक योगदान है? ये क्वेश्चन प्रथम पाली में पूछा गया, यहाँ हो जाएगा सेवा क्षेत्र। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। बहुत सारा क्वेश्चन सेकंड पाली में फर्स्ट प्रथम पाली का भी पूछा गया है। तो यहाँ पर चार में स्वर्ण आभूषण की शुद्धता को सुनिश्चित करने के लिए किस मान्यता प्राप्त चिन्ह का होना आवश्यक है? तो हॉल मार्क का। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही है। पाँच नंबर में देखते हैं उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? तो उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में, आपको पता ही होगा। अगला, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? ये सब क्वेश्चन बहुत हलवा था। कोसी नदी को कहा जाता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। महासागर की तली पर होने वाले कंपन संबंध है क्या? सुनामी को का, उसको सुनामी कहा जाता है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। संसाधनों की खोज एवं प्रबंधन के लिए किस उपग्रह का प्रयोग किया जाता है? तो सुदूर संवेदी उपग्रह का। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही है। बॉक्साइट सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, तो 50% प्लस यानी इक्यावन परसेंट ओडिशा के द्वारा उत्पादित किया जाता है। ऑप्शन बी यहाँ बिल्कुल सही है। दस में देखते हैं सूचना का अधिकार कानून कब लागू हुआ? तो 2005 में, इसी को आरटीआई कहते हैं, राइट टू इंफॉर्मेशन। अगला क्वेश्चन देखते हैं नेपाल के साथ भारत की किस राज्य की सबसे लंबी सीमा है? तो नेपाल के साथ भारत की सबसे लंबी सीमा बिहार की है, पाँच सौ सॉरी सात सौ छिहत्तर किलोमीटर। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इसी तरह का और भी आपको आंसर की जो है वो समय पर मिल सके, सही मिल सके। देर आया हूँ दुरुस्त आया हूँ, ठीक है। भारतीय जनता पार्टी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय जनता पार्टी की स्थापना 1980 में अटल बिहारी वाजपेयी ने किए थे और ये इसके प्रथम अध्यक्ष थे। ऑप्शन बी यहाँ बिल्कुल सही है। तेरह नंबर क्वेश्चन में देखते हैं पंचायतों में महिलाओं के लिए कितना प्रतिशत स्थान आरक्षित है? देखिए आरक्षित तैंतीस प्रतिशत है, ठीक है। यहाँ बिहार नहीं लगा, बिहार लगाता तब पचास होता, बहुत सारे बच्चे ने पचास मार दिया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं राज्य वित्तीय आयोग का गठन किया गया। राज्य वित्तीय आयोग का गठन किया गया किसके लिए? तो इनमें से सभी यहाँ पर हो जाएगा। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं पंद्रह में क्या है, बिहार में सर्वप्रथम नगर निगम की स्थापना कहाँ की गई? तो पटना नगर निगम की स्थापना बिहार में सबसे पहले की गई, जबकि मद्रास नगर निगम भारत में सबसे पहले है। बिहार में छात्र आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में जयप्रकाश नारायण ने, जेपी ने, लोकनायक। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय भारत के वायसराय कौन थे? तो लॉर्ड इरविन थे। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 से 34 तक चला था।
आपको पता ही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या जेनेवा संधि कभी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं क्या अगर चौरी चौरा कांड असहयोग आंदोलन के समय 1922 ईस्वी में हुआ था, ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। विश्व का पहला समाजवादी देश कौन बना? तो रूस बना, ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी भारत भी पहुंचने वाले, हिंद चीन पहुंचने वाले पुर्तगाली हैं। यहाँ पहला प्रथम पाली में भारत पहुंचने वाला पूछा गया था। वियतनाम का एकीकरण कब हुआ? तो 1975 में, ऑप्शन डी जो है यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन में काउंट काउर को विक्टर एमेनुअल ने किस पद पर नियुक्त किया था? तो प्रधानमंत्री नियुक्त किया था काउंट काउर को विक्टर एमेनुअल ने। तो तेईस का ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। अगले क्वेश्चन में कह रहा है कि किन्हें सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता था? खान अब्दुल गफ्फार खान को जो है सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है। बिहार में अति जल दोहन से किस तत्व का संकेंद्रण संकेंद्रण बढ़ाया था? आर्सेनिक का ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, चिपको आंदोलन के प्रवक्ता कौन थे? तो सुंदरलाल बहुगुणा, मतलब इसके कर्ता धर्ता नेतृत्वकर्ता। निम्न में से कौन और नवीकरणीय संसाधन है जिसकी पुनःपूर्ति आसानी से नहीं होती? तो जीवाश्म ईंधन हो जाएगा यहाँ, बाकी सब जो है आपका नवीकरणीय संसाधन है। अगला देखते हैं किसी बच्चे का क्वेश्चन है, ज़्यादातर सही है इस बच्चे का। भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना कहाँ हुई थी? तो भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना दार्जिलिंग, आपका दार्जिलिंग में हुआ था, बंगाल के, पश्चिम बंगाल का। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन है? तो पटना जो है ये बिहार का सर्वाधिक घनत्व वाला जिला है। भारत में मुख्यतः किस प्रकार का कोयला पाया जाता है? तो बिटुमिनस पाया जाता है। ऑप्शन बी जो है यह बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में सर्वाधिक वर्षा स्थान है, वर्षा किस स्थान पर होती है? तो मासिनराम में, मेघालय के मासिनराम में। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। बिहार की प्राचीनतम नदी घाटी परियोजना है, तो बिहार का पूछ रहा है इसलिए यहाँ पर हो जाएगा आपका गंडक परियोजना, भारत का दामोदर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, मुद्रण कला का आविष्कार कहाँ हुआ? तो मुद्रण कला का आविष्कार चीन में हुआ। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही है। विश्व की प्रथम पेपर मिल की स्थापना जर्मनी में हुई, जर्मनी में हुई, कहाँ हुई? याद रखिएगा जर्मनी में हुई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट में क्या कह रहा है, 95 थीसिस, या अप्रैल थीसिस नहीं पूछा, 95 थीसिस किसकी लिखी है? तो मार्टिन लूथर की लिखी हुई है, मार्टिन लूथर की लिखी हुई, ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। मिरातुल अखबार के संस्थापक कौन है? ज़्यादातर बच्चे ने इन दोनों में मारा होगा, लेकिन आंसर होगा राजा राम मोहन राय, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। कौन तापीय विद्युत परियोजना बिहार में है? तो यहाँ इनमें से सभी हो जाएगा, कहलगांव हो, कांटी हो, नवीनगढ़ हो, सभी बिहार में है। अड़तीस में देखते हैं क्या कह रहा है, अड़तीस में कह रहा है ऑल इंडिया रेडियो का नाम बदलकर आकाशवाणी कब किया गया? तो उन्नीस सौ सत्तावन में, छप्पन सत्तावन, ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एल्युमिनियम किस खनिज से संबंधित है? तो एल्युमिनियम का जो अयस्क है वो बॉक्साइट से है। ऑप्शन डी जो है यहाँ बिल्कुल सही है। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका उत्तराखंड, उत्तरांचल उत्तराखंड। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला, निम्न में से कौन राष्ट्रीय दल नहीं है? तो यहाँ पर राष्ट्रीय दल लोक जनशक्ति पार्टी हो जाएगा। वर्तमान में आठ राष्ट्रीय राजनीतिक दल है, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ नहीं पूछ रहा है, तो ऑप्शन बी बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोलिविया में जनसंघर्ष का मुख्य कारण क्या था? पानी का दाम बढ़ाना, जल का निजीकरण। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। बोलिविया किस महादेश का हिस्सा है? तो दक्षिण अमेरिका का। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही है। निम्न में किससे प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है? तो कृषि क्षेत्र को प्राथमिक से क्षेत्र कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। पैंतालीस में स्वीडन की मुद्रा क्या है? तो स्वीडन की मुद्रा स्वीडिश क्रोना है। ऑप्शन जो है आपका डी बिल्कुल सही है। गरीबी के कुचक्री की धारणा किसने दिया था? तो रेगनस नक्स ने। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कृषि तथा ग्रामीण विकास के लिए पुनर्वृत्ति करने वाली शीर्ष संस्था कौन है? तो नाबार्ड है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1935 ईस्वी में हुई, उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण हुआ। स्थापना पूछ रहा, मनरेगा कहाँ से शुरू हुई? तो ये आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश के बंदावली जिला में अनंतपुर गांव से हुई। तो ऑप्शन जो है आपका यहाँ पर ए बिल्कुल सही है। पचास में देखते हैं, निम्न में से कौन गैर आर्थिक आधारभूत संरचना का अंग है? गैर आर्थिक पूछ रहा, आर्थिक पूछता तो ये तीनों, शिक्षा जो है ये गैर आर्थिक, ऑप्शन बी जो यहाँ बिल्कुल सही है। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना ये सुबह में ही पूछा गया था, क्या हुआ था? उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। ऑप्शन डी जो है यहाँ आपका बिल्कुल एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी बिल्कुल सही है। ब्रन ब्रंटलैंड, ब्रूटलैंड भी कहते हैं इसको, ब्रूटलैंड आयोग संबंधित है तो समावेशी विकास से ऑप्शन ए जो है यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, प्रथम राष्ट्रीय मानव विकास रिपोर्ट, राष्ट्रीय मानव विकास रिपोर्ट किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में जारी हुआ? तो अटल बिहारी वाजपेयी के। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं, नीति आयोग का गठन कब हुआ? योजना आयोग का नया नाम बदल करके नीति आयोग कर दिया गया 2014 में, जिसे 2015 से जनवरी 2001 जनवरी 2015 से लागू किया। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान किसने लगाया था? दादा भाई नेहरू जी। बीस रुपया याद होगा आप लोग को, आपने पढ़ा होगा। तो ग्रामीण बैंक के संस्थापक हैं बांग्लादेश के professor Mohammad Yunus. Option A जो है आपका बिल्कुल सही है। भारत में सबसे बड़ा मानव निर्मित जलाशय कौन है? गोविंद वल्लभ पंत सागर जो है आपका, ये भारत में सबसे बड़ा है गोविंद वल्लभ पंत सागर, ठीक है, यूपी में है ये आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित देश है, तो बांग्लादेश हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ सी बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं, मानचित्र में नीले रंग द्वारा किस भाग को दिखाया जाता है? तो जल को नीले रंग द्वारा दिखाया जाता है, ठीक है, नीले रंग को दिखाया जाता है जल को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जल्दी से आप लोग मिला लीजिए, वीडियो को लाइक कर दें। गुजरात का कच्छ प्रदेश किस भूकंपीय पेटी में आता है? तो जोन फाइव में आता है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। अगला, उत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? या उत्तर सिर्फ पूछ रहा था, नई दिल्ली हो जाएगा, उत्तर पूर्व नहीं पूछा जाता तो बच्चा हाजीपुर मार दिए होंगे।
वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट करें, शेयर करें। पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? अधिक सिंचाई, है ना, सिंचाई की अधिकता। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल सही है। भारत का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। ऑप्शन ए ये बिल्कुल सही है। चौंसठ में देखते हैं अंकोरवाट या अंगकोरवाट लिख दिया। अंकोरवाट का मंदिर कहाँ है? तो कंबोडिया में। अगला देखते हैं मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? तो मोपला विद्रोह केरल में हुआ था उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में, आप लोग को पता होगा। छियासठ में देखते हैं भारत की प्राचीनतम कोयले की खान कौन है? तो प्राचीनतम कोयले की खान जो है रानीगंज है। रानीगंज कहाँ है? तो आपका पश्चिम बंगाल में है। प्राचीनतम पूछ रहा है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सड़सठ नंबर में क्या कह रहा है, बोनस भुगतान अधिनियम किस पंचवर्षीय योजना के दौरान बना? तो तृतीय पंचवर्षीय योजना। आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही, उन्नीस सौ पैंसठ में, याद रखिएगा। भारत में पहली जूट मिल कहाँ स्थापित की है? प्रथम पाली में ही पूछा गया था, कलकत्ता में। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही है। उनहत्तर में पावरलूम का आविष्कार किसने किया? एडमंड कार्टराइट ने। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही है। अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन का मुख्यालय कहाँ है? जेनेवा में। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल सही है। सिंगापुर कब आज़ाद हुआ? तो सिंगापुर आपका कब आज़ाद हुआ? उन्नीस सौ पैंसठ में, नौ अगस्त उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी को। ऑप्शन डी जो है आपका यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। बहत्तर में देखते हैं भारत सदस्य नहीं है तो ओपेक का नहीं है। ओपेक का वही देश सदस्य है जो उस जो तेल उत्पादन करता है, तेल का उत्पादक देश है। अगला देखते हैं निम्न में कौन राज्य रेल मार्ग से नहीं जुड़ा हुआ? तो देखिए यहाँ मणिपुर, नागालैंड और मेघालय तीनों नहीं जुड़ा हुआ, असम सिर्फ जुड़ा हुआ है, नहीं पूछ रहा तो इसमें आप लोग कमेंट करके बताएं। वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो आपका उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। ऑप्शन सी बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या भारत का प्रथम निर्यात संवर्धन क्षेत्र कहाँ स्थापित किया गया? तो यह आपका कांडला में। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन, बिहार का कितना प्रतिशत वन आच्छादित क्षेत्र है? तो ये आपका सात प्रतिशत होगा। ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही है। सतहत्तर में देखते हैं धान एक प्रकार है, यहाँ इनमें सभी हो जाएगा। अठहत्तर में देखते हैं निम्न में कौन कार्बनिक खनिज है? तो कोयला कार्बनिक कार्बन का मात्रा इसमें पाया जाता है। अगला देखते हैं उन्यासी में क्या करा, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन, यह क्वेश्चन भी सुबह में पूछा गया, रियो डी जेनेरो में। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही है। अस्सी नंबर निम्न में से कौन कृषि आधारित नहीं है? कृषि आधारित नहीं है, इसमें से आप लोग कमेंट करके बताएं इसका सही आंसर कमेंट करके बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।